असलावल कुम एवरिवन कैसे हैं आप सब उमीद है कि सब ठीक होंगा इंशाला तो आज हम बनाने वाले हैं स्टफड करेला फ्राई तो इसके लिए हमने लिए थे एक किलो करेला छोटे छोटे साइस के तो इसे बीच से कट लगाएं और चाहे तो बीच इसके ऐसे ही रख दे वरना तो निकाल दे तो इसे पानी में उबलने के लिए रख दे दो से तीन मिनिट तक जब तक ये नरब नहीं हो जाता तब तक इसे उबालना है तो पहले इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर, एक टीस्पून, इसके बाद नमक, थोड़ा टेस्ट के कारिंग नमक, ज्यादा नमक नहीं डालें, तो इसे उबलने के लिए छोड़ दें, दो से तीन मिन्ट, इसके बाद हम इस तरह से इसे ड्रैन कर देंगे वाटर को, तो हाफ कब गार्लिक हमने छील लिया है, लहसुन, इसके बाद एक कब नारियल, सुखा नारियल, इसे हमें ग्राइंड करेंगे, तो इसमें आट करेंगे, वन टीस्पून हल्दी पाउडर, इसके बाद नमक टेस्ट के कारिंग, तो इसके बाद हम डालेंगे, देर से दो देबल स्पून, तो इन सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करें, इसके बाद इसमें डालें लहसुन, पहले नारियल को ग्राइंड करने के बाद लहसुन आट करें, वरना तो नारियल बारिक नहीं होगा, तो इसे अच्छे से ग्राइंड करें, अब इसे करेले में हम इस तरह से स्टाफ करेंगे इस तरह से भरेंगे करेले में इसके बाद से अच्छे से प्रेस करें सारे करेले जो है इसी तरह से भर के रख ले देखे हमारी रेसिपी अगर आपको पसन आती है तो लाइक करें शेयर करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो इसे हम और फ्राइ करेंगे इसके लिए हमने आड़ किया 250 ml आईल 250 ग्राम आईल हमें हीट करना है आईल को अच्छे से हीट होते ही हम इसमें सारे करेले आड़ कर देंगे इसे मीडियम फ्लेम पर रखकर अच्छे से चलाते रहें डालने के बाद थोड़ा से चला दें और इसके बाद थाली ढखकर इसे पकने छोड़ दें देखें इसे थोड़ा होने के बाद इसे अच्छे से होने देते हैं तो बीच बीच में इसे चलाते रहें 15-20 मिनिट इसे low to medium flame पर रख कर बनाएं तो बचा हुआ ये नारियल का जो mixture था इसे भी हमें इसमें add कर देंगे इसे अच्छा से mix करें और low flame पर थाली से ढख कर इसे पकाएं इसे रोटी में या राइस में serve किया जाता है उमीद है कि हमारी recipe आपको जरूर पसंद आई होगी तो चलिए 5-10 मिनिट इसे इसे ही low flame पर छोड़ दें इसके बाद इस्टाव को आफ कर दें जिसको भी करेले खाना बहुत पसंद है तो जरूर ट्राइ कीजिए गए recipe बहुत ही मज़ेदार recipe है ये और comment करके मुझे बताएगा कि आपने कैसे बनाई है ये उमीद करती हूँ कि आपको ये recipe जरूर पसंद आई होगी इंशाला तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ तब तक के लिए हमें दुआओं में आद रखें अपना ख्याल रखें खुदा हाफिस और हमें इसी तरह से सपोर्ट करते रहें